जो बेक्ती जीते जी खुब सारा पुन्य करते दम करते मरने के बाद उसको ना चाहने वाले अज़ारों लोग मिलके वो बेक्ती दुर्गती में जाए दुर्गती में जाए दुर्गती में जाए क्या जाएगा क्या प्वाटती पतुल्याया सायो संता टिया कायां परुपमया संपासंग अज के विशेश कारक्रम में अपास्ति पुजने पिकुष titled पेकु संग में जेस्त पुजनिय प्राद्य बग्दाक्तर यम सत्यपाला महा थेरो बंतची पुजनिय विखो रत्न दीप थेरो पुजनिय विखो दिपंकारा पुजनिय विखो संग पाला पुजनिय विखो तमसिल थेरो पुजनिय विखो मंगल बोधी पुजनिय विखो नाक्षिन प्रमुका, पिक्को संग, स्राम निर्गान, और स्रता सांपन्न, बुद्धी सांपन्न, उपासक उपासिकाएं. आज विशेष्ट दिवंगर, उपासक बीर बाबा के पुन्य स्मीति, पुन्यान मोदन के लिए आज विशेष्ट कारिक्रम का आयुजना हुआ है. पोजनिय पिक्को संग यहां उपास्तित है. तो यह पुन्यान मोदन, पुन्यान मोदन क्या है? कि विशेष्ट जो कालकतित उपासक है, जो हमारे आखों से दूर हो चुका है. जिसे हम चाहा के भी अच्छा खाना है करके नहीं दे सकते, अच्छा कपड़ा है करके नहीं पहना सकते, अच्छा कहरे करके नहीं रख सकत अच्छा पैसा है करके हम किसी प्रकार के साथ नहीं दे सकते तो उनके सुगती तथा निर्वान का आमना के लिए ये पुन्यानुमोधन कारिक्रम है सबसे पहले हमें पुन्य संचे करना है चाहे सेल प्रातना द्वारा हो परित्रान पात स्रवन द्वारा हो तामदेशना स्रवन द्वारा हो दान सेल भावना परिपुर्ण द्वारा हो हमें पुन्य संचे करना है जल को साची रखते हुए ये शरीर से ये वानी से ये मन से पुन्यानुमोदन करना है ऐसा पुन्यानुमोदन सिर्फ आज की समय में इने महाकारुनिक तठागतबुत की समय में भी ये पुन्यानुमोदन चलता था तो ये पुन्यानुमोदन विशेष्ट जो दिवंगत हो चुके है जो कालकति थे वो उपासक के सुगति तथा निर्वान कामना करते हुए ये पुन्यानुमोदन करते है अभी जो दिवंगत हो चुके है उनको ये पुन्यप्राफ्ट होता है क्या? नहीं होता क्या? होता है ये भी हमें पता नहीं क्योंकि मुझे पुन्य मिल गया ऐसा तो बोलने आता नहीं, और नहीं मिलता ये भी पता नहीं, महाकारुनिक तथागर्बत के समय में, अनात्पिंदिक महाजन के जो पोती है, उसके कारण ये पुन्यानमोधन का प्रारंब हुआ, एक समय मगत के राजा विम्भी सार को अनेक बार बयानक बयानक सुपन दिखता है, सामने हे, मगर बार बार और वही, वह इसा ही सपना दिखने लगा, तो वह दरने लगा कि क्या है, क्या बात है? तो वह पहवान बुद्द के पास जाके पूछने गए, तो पहले एक समय के तुमारे ही अपने, किसी एक पाप के वज़ा से दुर्गती में है, अ अनुमोधन करने वाला कोई नहीं है, तुम बुद्ध के उपा सको, तुमें पुन्य करना आता है, इसलिए तुम पुन्या अनुमोधन करें, इसलिए तुमें ये सपना दिखाया, तो अभी मैं क्या करो, पुन्य करो, पुन्या अनुमोधन करो, राजा अभिमिशार ने पु अगर जो दिवंगत हो चुका है और सही में उसको पुन्नी की जरुवत है और वो पुन्नी की आसा करके बेते है और हमने पुन्ने संचे करके पुन्यानमोदन करते है तो पुन्ने प्राप्त होता है ऐसा कहते है जैसे यही समय में टीवी हो रेडियो हो तीवी खोलेंगे तो तीवी चालू रहता है, रेडियो खोलेंगे तो रेडियो के फ्रिक्वेंसिय अनुसार, वहाँ सब चलता रहता है, मगर हम वह रेडियो चालू ही नहीं करते हैं, हम वह तीवी खोलते ही नहीं, तो वह आता है क्या? नहीं आता, वैसे ही जो दिवंगत ह यह हो चुकए है, वो पुन्य वान है, टर्मात्मा है, वो तो सुगति में चला जाए में, और सुगति वाले को कोई पुन्य की आवच सेकता है नहीं रहता अशली की आशा करके कितना भी रेडियो खोलो तेवी खोलो वह वहाँ चालो नहीं होगा उसे तरह जिस तरह पुन्य का आशा करके बैते हैं वेसे ही हामे भी पुन्य संशे करना है और वो पुन्य अनुमदन करना है तब जाके वो पुन्य प्राप्त होगा नगर यह महाकारुन एक तथावत पुत के दम्म वैक्यानिक दम्म है मानपतावादी दम्म है जो आखों से नहीं डिखता उसमें जादतर विश्वास्त नहीं करते अब यह हमें पुन्यानमोदन करना है यह बहुत परंपरा है चाहे स्रणकाओ, ठालाणओ, म्यानमाओ, लाओ, सो, कमबो दियाओ मरन पसाद इस तरह का पुन्यानमोदन करते है तो हम भी कर रहे है तो यह पुन्यानमोदन करके उनको पुन्यप्राप्त हुआ यह भी पता नहीं उनको पुन्यप्राप्त नहीं हुआ ये भी पता ने, तो ये क्या कर रहे है, ये हम अपना करत भी कर रहे है, जीते जी, आखों देखा हमें, हर तरह से साथ देना है, स्वयोग करना है, सेवा करना है, सतकार करना है, सब करना है, मरने के बाद भी भूलना नहीं है, उपासक उपासका है, कोई अपने लोग मरने के पुलना नहीं है, मरने के बाद भी हमें याद करना है, अब याद कैसे करना, बहुत सारे लोगों को लगता है, ठोरा सा रुआइट रुआइट नहीं क्या तो ये यादे नहीं कर रहा है, जैसा लगता है, तो लोगों को दिखाने के लिए ही, लोग रोके बेते हैं, घसा, ए एक्たम रोरोगे रोरोके बेटे और व्योग करbesण है और व्यूमितला मैं जब भिया है यह वर्यूद्ध ऐसा नहीं है यह डूंगी पना हो गया तम्म करो और वो पुन्य के आनुबाब से उनकी सुगति तथा निर्वान कामना करते हुए पुन्य अनुमोधन करो इसलिए न केवल आज के दिन कभी भी याद आए तो पुन्य करो चाहे दान देके हो, चाहे सिल पालन करके हो, चाहे त्यान साथना करके हो पुन्ने करो और वो पुन्ने अनुमोदन करो ये सही माहिने में समरन है समीटी है आदर है सम्मान है अभी जो भी गुजर जाते हैं ये देख देख के हमें भी बहुत सारी बातें सिखना रहता है सबसे महत पुरन बात देखे है जो भी बाबा गुजर गए है उनका कितने परिवार रहेंगे कितने बड़े बड़े अपसर लोग परिवार है बेता है करके कोई भी साथ में लेके गया क्या नहीं हमें भी वे शाहि सब कुछ छोड़के जाना है उनके पास टान संपती है गा हमें भी मरते समय सब कुछ छोड की जाना है और तो और ये मेरा हाथ ये मेरा पेर ये मेरा चेहरा कितना अच्छा लगता है ना अपने सरीर बुडे बुडे लोग भी अपने शरीर को नहला तोला के कितना अच्छा रखते हैं तो ये शरीर भी क्या उपासतने साथ में लेके गया क्या नहीं यही छोड़के गया कितने कितने लपरेों में जला के राख बना दिया और उसमें भी जो और उसे बच गया उसको भी पाने में बहा दिया हमारा सरीर भी एक दिन ऐसे ही राख बनने वाले है और ये सरीर के लिए हम नजाने दुनिया भर के पाप करके बैठते दुनिया भर के अपुसल करके बैठते इसलिए उपासक उपास सिकाएं याद रखना कोई तहन संपति साथ में आने वाला नहीं है कोई परिवार साथ में आने वाला नहीं है अपना ये सरीर भी साथ में आने वाला नहीं है चित्त दहारा के संग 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 ये की साथ में आने वाले है वो है कमा कम बले तो काम काम बले तो जो हम सरीर से वानी से मन से करते वो कम्मा कम्म या तो अच्छा है कुसल कम्म या तो गुरा है और कुसल कम्म जो अच्छा करता है उसको अच्छा ही परिनाम आता है जो बुरा करता है उसको बुरा ही परिनाम आता है आप लोगों को क्या लगता है कोई एक बैक्ति खुब जिवन में पाप करके गया मर गया और वो बहुत पैसे वाला है अच्चारों लोगों को बुला के मेरे पिताजी या मेरे वो बैक्ति सुगती जाए, सुगती जाए करके दानकुन्य करने से या अच्चा करने से वो सुगती जाएगा क्या क्यों नहीं जाएगा क्योंकि जिवन बरुष ने पाप किया है और वैसे ही जो बैक्ति जीते जी खुब सारा पुन्य करते दम करते, मरने के बाद उसको ना चाहने वाले अच्चारों लोग मिलके वो बैक्ति दुर्गती में जाए दुर्गती में जाए क्या जाएगा क्या संबब नहीं जो अच्छा करता है वो अच्छे गती पे जाता ही है जो पुरा करता है वो पुरे गती पे ही जाता है इसलिए महाकारुनेक तठागत पुत्त केते अत्ताई अत्तनों नातों, वही नातों परोशिया, हम खुद के मालक खुदी है, हमारे कोई मालक नहीं है, जीते जी हमने पुन्ने किया, तम्म किया, दान दिया, सिल पालन किया, त्यान भावना किया, हम अपने आप सुगति जाएंगे, अपने आप निर्वान के नजदिक जाएंगे मैंगर जो ब्यक्ति पाप करता है और उसके कितने भी परिवार हो कितने भी तान संपति हो मरने के बार उसको शुगती नहीं पहुंचा सकता इसलिए ये वर्तमान समय आमारे हाथ में जो गुजर गए वो गुजर गए उसको हम करेक्शन नहीं कर सकते उसको समय हमारे हाथ में ये समय में हम चाहे तो मन में खूब प्रसंदता खूब पुन्य बाप से भर सकते हैं खूब पुन्य कर सकते हैं अगर नहीं चाहा तो इतने अच्छे जगह में बैठके भी मन में नदाने क्या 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 का लोब लाला जराग त्वेसा मोहो क्लेशा अने पेंग नेग सोचते हैं सोचते हैं सो पाप ऐसे वह करके बेतेगा वार मिसे को गाली देगा और किसी differenti को पाले इसलिए वरतमान समय हमारे हाप में है हम चाहे तो खूब अच्छे पुन्य धम कर सकते और पुन्य धम करके बेता तो कोई हमें सुगती पहुचा देगा कोई हमें टार देगा ये आश रखने की जरुरत नहीं है यहां अच्छा किया तो यहां भी अच्छा होगा बीच में भी अच्छा होगा अंत में भी अच्छा होगा इसले उपासक उपास का हैं ये बोध परंपरा है पुन्यानु मोधन करना स्वयम महाकारुनिक तठागत बुद्ध ने भी ये पुन्यानु मोधन द्वारा दुर्गति गामी प्रानी को दुर्गति मुक्त किया है मगर तथागत बुद्ध ने एक समय ऐसा भी दिखाया है, कि कोई एक उपासक रोते रोते बवान बुद्ध के पास आते हैं, और कहते हैं, हमारे पिताजी गुजर गए, हमारे पिताजी को सुगती पहुचाना है, आप तो बुद्ध हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं तठागत बुद्ध हर चीजे लोगों की मनस्तिति को देखते हुए समझाते हैं कभी-कभी सिदे-सिदे समझाते हैं कभी-कभी व्याथ्याद करके समझाते हैं कभी-कभी अनेक उधारन देखे कहानियों के साथ समझाते हैं और कभी-कभी उनको ही प्रती प्रस्ण करके समझाते हैं, उस समें महाकारुनिक तथागत बुद्ध उनको समझाने के लिए कहते हैं, ठीक है, मैं कुछ करता हूँ, दो मट्की का बर्तन लेलो, एक में बालो भर्दो, एक में खी भर्दो, तो उपासक प्रसन अरे मेरे पिता भाजी के लिए बुद्ध बहुत बड़ा करमकानद करने वाले, ठीक हे करके तुरूंद घर से लाया, तथागत बुद्ध कहते हैं, ये पकरो और नदी के तरफ चले, और नदी में पहुँँचने के बाद तथागत बुद्ध कहते हैं, जो बालो वाला बर्तन है, उससे फोर दिया, सारे रेती बालों पानी के नीचे गया, फिर तठागत बुत कहते हैं, अभी जो घी वाला बरतन है, उसको भी फोर दो, वो प्रसन्न, वो कुशी कि मेरे पिताजी के लिए बुद्ध बहुत बड़ा कर्मगांद कर रहे हैं, वो घी वाला बरतन भी तोर दिया, औ पानी में आके बैठा, उस समय तठागत बुत कहते हैं, है उपासक, अभी ऐसा करो, जो पानी के उपर तईर आए, वो घी को पानी के अंदर भेजो, वो पानी के नीचे जो दुब दे आए, वो रेती, उसको पानी के उपर तईर ने लगाओ, तो उपासक देखते रहते, वगवान, ऐसे कैसे संबब है, वो रेती, पार युपत है, वो पानी में दुबनाई है, और वो घी, पानी में तेरना, उसका सुबाब है, वो तो तेरे गाई, तठागत बुत कहते हैं, हुपासक, मैं भी तो यही समझा रहा हूँ, जिस तरो रेती का सुबाब है, पानी म दुबना, उसका पहारे, वैसे ही जो बेक्ति पहारे उठत, अकुसल करेगा, पाप करेगा, वो न चाहते हुए भी दुरगति गामी होगा, दुगति में ही जाएगा, मगर जो घी जैसा हलका फुलका अच्छे काम करते हैं, पुन्नी करते हैं, तम करते हैं, वो सुगति, अच्छे करते ही जाएगा, मतलब कोई भी किसी को भी ऐसे सुगति नहीं पहुंचा सकते हैं, अगर इस तरह सुगति पहुंचा सकता हो, तो हर कोई सुगति के लिए थोड़ा बोट बजित रखता, जिसके पास पैसा है, वो एक करोर रखता, जिसके पास पैसा नहीं वो ए एक लाख रुपे का पुरा का पुरा तम करके पुन्नी करके उसको सुगति पहुंचा देता, फिर क्या, जीते जी, खाओ, पीओ, मोज करो, रेन लेके भी घी भात खाते रो, नगर मोज करो, मज्जा करो, क्योंकि मरने के बाद सुगति पहुंचाने वाला तो यह न, ठेक संभव होता है क्या, नहीं होता, अगर ऐसा होता तो पैसे वाला कोई दुरगति जाता ही न, पैसे वाला कोई गलत जगव पे जाता ही न, वो तो हमेशा सुगति ही चला जाता, इसलिए उपाशक उपाश चिकाए, यह वरतवान समय हमारे हाथ में हमें होग पुन्नी करना चाहिए, खोग तम करना चाहिए, जितना हम धान सिल त्यान भावना द्वारा पुन्नी करेंगे, उतना ही हमारा कल्यान होगा, उतना ही हमारे सुगति का कारन होगा, इसलिए उपाशक उपाशक उपाशिकाए, हम भी जिबन में खोग सारा पुन्नी करना चाहिए, खोग सा अगर उनको पुन्य के आवसेक्ता है तो उनको पुन्य भी प्राफ्त हो गया अगर पुन्य आवसेक्ता भी नहीं है या पुन्य प्राफ्त हुआ नहीं हुआ हमें पटब कर रहे हैं और दुसरा प्रत्त अच्छें पुन्य कर रहे हैं यही मोगे पर इतने सारे भिक्कोर्य को बलाके इतना बड़ा पुन्यकार्य कर रहे hospital इसलिए इस तरह का यह जो हम कर रहे हैं इसलिए आज पूजने बिकुशंग को यहां आमंतरन करते हुए जो हमने परित्रान पाद स्रवन किया, सिल प्रातना किया, तम्म देशना सुना, पोजन दान दिया, जो दान सीला भावना परिपुर्न हो रहा है यह बहुत बड़ा प पुन्य के आनुबाब से बुद्ध दम्म संग क्यानंत अनंत गुन दम्म और आशिरवात के आनुबाब से विश्चेश रूप से जो दिवंगत उपासक है, उनको सुगति प्राप्त हो, दुखमक्त निर्वान प्राप्त हो, जो जीवित संपुर्ण परिवार है, बंद सबकी जीवन में बुद्ध का अशिवात रहे, दम्म का अशिवात रहे, संग का अशिवात रहे, जीवन में खूब सारा पुन्य दम्म करते करते, यह दुर्लाप, यह अमल्याप, यह सर्वस्रेश्ट मनुष्य जीवन को सफल बना सके, सार्थक बना सके, अन्त में जन्म निर्वान तक प्राफ्त कर सके ऐसी काम ना करते हुए यह दमा देशना यहीं समापन करते हुए सबका मंगल हो, सबका कल्यान हो, भबत हो, सबका मंगलां बद्धा को नमन करता हुए तमन नमामे, तम को नमन करता हुए संगन नमामे, संग को नमन करता हुए प्रेश सक्थान करता हुए संग को नमनामे, समापन करता हुए संग को नमन करता हुए झाल